साथियों, स्वागत है आप सभी का इस नए वीडियो में। आज हम लोग उत्तर प्रदेश की पीजीटी परीक्षा जो 2017 में आयोजित की गई थी, उसके समाजशास्त्र पेपर के क्वेश्चन बुकलेट की सीरीज को हल करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं, देखते हैं कि इसका पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न है कि किसने कहा कि पूंजी स्वयं में कोई बुराई नहीं है, बुराई तो उसका दुरुपयोग है। पूंजी की किसी न किसी रूप में आवश्यकता हमेशा रहेगी। तो इसके ऑप्शन में देखते हैं कि ऑप्शन ए है Karl Marx, B T Veblen, C Mahatma Gandhi, D उपयुक्त में से कोई नहीं। उक्त कथन है महात्मा गांधी की। अगला प्रश्न देखते हैं, बॉटोमोर के अनुसार निम्नलिखित कारकों में से कौन सा कारक सामाजिक परिवर्तन के लिए उत्तरदायी है? ऑप्शन ए है पाश्चात्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, बी सामाजिक नियोजन, सी उपर्युक्त दोनों, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो बाटोमोर ने सामाजिक परिवर्तन के लिए पाश्चात्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी और सामाजिक नियोजन दोनों को उत्तरदायी कारक माना है। इस प्रकार से ऑप्शन सी सही है। प्रश्न नंबर तीन है, निम्न में से कौन सा समुदाय का तत्व नहीं है? पहला ऑप्शन है भूभाग, बी हम की भावना, सी सांस्कृतिक वैविध्य और डी आत्मनिर्भरता। तो समुदाय की जो विशेषताएं होती हैं उसमें भूभाग, हम की भावना, आत्मनिर्भरता का होना जरूरी है और उनकी संस्कृति जो है उन व्यक्ति समुदाय में रहने वाले व्यक्तियों की वो समान होती है, अर्थात उसमें सांस्कृतिक विभिन्नता नहीं पाई जाती। इसलिए ये सांस्कृतिक वैविध्य गलत होगा और हमारे प्रश्न का आंसर सी सांस्कृतिक वैविध्य यही सही होगा। प्रश्न नंबर चार है, निम्नलिखित में कौन प्राथमिक संबंधी नहीं है? प्राथमिक संबंधी नहीं है। ए माता, बी पिता, सी चाचा, डी भाई। तो हमारे प्राथमिक संबंधी में माता पिता, भाई बहन ये आते हैं, लेकिन उसमें चाचा नहीं आते। चाचा जो है वो द्वितीयक, द्वितीयक संबंधी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्वायत्त वसन अपराध की अवधारणा किसने दी है? ये बताना है कि स्वायत्त वसन अपराध की अवधारणा। ऑप्शन ए है C Lombroso, B E H Sutherland, C James Hart, D H M Goddard. तो स्वायत्त वसन अपराध की अवधारणा सदरलैंड ने दी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अधिकारी तंत्र से किन मूल्यों का ह्रास होता है? ए आधुनिक मूल्यों का, बी सामाजिक मूल्यों का, सी राजनैतिक मूल्यों का, डी परंपरागत मूल्यों का। तो अधिकारी तंत्र से परंपरागत मूल्यों का ह्रास होता है। प्रश्न नंबर सात है, निम्न में से कौन सा एक असहयोगी सामाजिक प्रक्रिया है? असहयोगी सामाजिक प्रक्रिया बताना है हमें। ए आधुनिकीकरण, बी सहयोग, सी प्रतिस्पर्धा, डी सात्मीकरण। तो असहयोगी सामाजिक प्रक्रिया के अंतर्गत प्रतिस्पर्धा और संघर्ष आते हैं, तो ऑप्शन सी प्रतिस्पर्धा सही है।
क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, जजमानी व्यवस्था अदला बदली है। जजमानी व्यवस्था किस प्रकार की व्यवस्था है ये बताना है कि ए भूमि की, बी मुद्रा की, सी प्रलेख की, डी सेवाओं एवं वस्तुओं की। तो जजमानी व्यवस्था सेवाओं एवं वस्तुओं की अदला बदली की एक व्यवस्था है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ, सामाजिक समूहों को निम्नलिखित चार वर्गों में किसने विभाजित किया है? ये विभाजन बताना है। सांख्यिकीय समूह, सहयोगी समूह, सामाजिक समूह, समिति संबंधी समूह। ये समूह समूह के विभाजन है चार, और इसके ऑप्शन में देखते हैं A C H Cooley, B P A Sorokin, C Emile Durkheim, D Robert Bierstedt. तो यह समूह का जो चार वर्गों में विभाजन है यह है रॉबर्ट बीरस्टीड का। प्रश्न नंबर दस है, विवाह बीमार आत्माओं के लिए एक अस्पताल है, ऐसा कथन किसने किया? ये कथन दिया गया है और उस कथन को बताना है कि किस विद्वान ने यह कथन दिया है। लूथर, बी बीरस्टीड, सी प्रभु और डी कूले। तो इसका आंसर है लूथर। लूथर ने यह कहा है कि विवाह बीमार आत्माओं के लिए एक अस्पताल है। प्रश्न नंबर ग्यारह, निम्न में से कौन संघर्ष की विशेषता नहीं है? ये बताना है कि संघर्ष की विशेषता नहीं है। ए निरंतरता, बी प्रत्यक्ष वैयक्तिक संपर्क, सी सामाजिक मूल्यों का हनन, डी अस्थिरता। तो संघर्ष से जो चीजें होती हैं वो प्रत्यक्ष वैयक्तिक संपर्क भी होता है और सामाजिक मूल्यों का ह्रास भी होता है, हनन भी होता है और अस्थिरता भी होती है। लेकिन संघर्ष की एक विशेषता नहीं है कि यह निरंतरता इसमें नहीं पाई जाती। संघर्ष बहुत दिनों तक चाल, चालू नहीं रह सकता, जारी नहीं रह सकता, इसलिए इसका ऑप्शन ए सही होगा। प्रश्न नंबर बारह है, निम्न में कौन तृतीयक संबंधी है? ये हमें बताना है कि तृतीयक संबंधी। बारह ए मामा, बी साले की पत्नी, सी भाई का पुत्र, डी पिता। प्राथमिक संबंधी, द्वितीयक संबंधी और तृतीयक संबंधी। तृतीयक संबंध की संबंधी के प्राथमिक संबंधी तृतीयक संबंधी होंगे। तो हमारे द्वितीयक संबंधी कौन है? हमारे द्वितीयक संबंधी मामा, तो ये ये तो तृतीयक हुए नहीं। फिर हमारे द्वितीयक संबंधी कौन है? साले, तो साले की पत्नी ये हमारी तृतीयक संबंधी होगी। ठीक है, अगला भी देख लेते हैं कि भाई का पुत्र, तो हमारा भाई, हमारा भाई जो है वो हमारा प्राथमिक संबंधी है, लेकिन उसका पुत्र हमारा द्वितीयक संबंधी है, तो ये भी तृतीयक संबंधी नहीं हुआ। और पिता जो है हमारे वो प्राथमिक संबंधी है। इस प्रकार से इस ऑप्शन में बारह का बी ये सही होगा कि साले की पत्नी जो है वो तृतीयक संबंधी है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, 2000 की जन 2011 की जनगणना के आधार पर वह कौन सा राज्य है जहां जनसंख्या कम हुई है? उस राज्य की पहचान करनी है जिसमें 2011 की जनगणना में वहां की जनसंख्या कम पाई गई। A Arunachal, B Nagaland, C Himachal, D Goa. तो इसका आंसर है नागालैंड। नागालैंड में जनसंख्या कम हुई थी। प्रश्न नंबर चौदह है, संस्कृतिकरण की अवधारणा घनिष्ठ रूप से संबंधित है। एम एन श्रीनिवास ने संस्कृतिकरण की अवधारणा दी थी और हमें बताना है कि वह घनिष्ठ रूप से किस चीज से संबंधित है। ए प्राथमिक समूह से, बी तृतीयक समूह से, सी नकारात्मक समूह से और डी संदर्भ समूह से। तो संस्कृतिकरण जो है वो संदर्भ समूह से संबंधित रखता है। प्रश्न नंबर पंद्रह है, समाजशास्त्र में सामाजिक तथ्यों के अध्ययन पर किसने बल दिया? साम्ट ऑप्शन ए है, बी है मैक्स वेबर, सी है कार्ल मार्क्स और डी है इमाइल दुर्खीम। तो सामाजिक तथ्यों के अध्ययन पर बात जो की है वो इमाइल दुर्खीम ने की है। प्रश्न नंबर सोलह देखते हैं, वेस्टरमार्क के अनुसार परिवार का प्रारंभिक स्वरूप क्या था? वेस्टरमार्क ने जो परिवार का प्रारंभिक स्वरूप बताया था, ए मातृसत्तात्मक, बी पितृवंशीय, सी मातृवंशीय और डी पितृसत्तात्मक। तो वेस्टरमार्क ने जो परिवार का प्रारंभिक स्वरूप बताया है वो पितृसत्तात्मक बताया है। प्रश्न नंबर सत्रह है, द लाइफ डिवाइन, इस पुस्तक के लेखक का नाम बताना है कि ये किसने लिखा है। A Mahatma Gandhi, B G S Ghurye, C Shri Aurobindo, D R K Mukherjee. ला, तो द लाइफ डिवाइन नामक पुस्तक के लेखक हैं श्री अरविंद। प्रश्न नंबर सत्रह देखते हैं तो अट्ठारह है ये। नेक्स्ट प्रश्न, पर्यावरण के मनुष्यकृत भाग को क्या कहते हैं? पर्यावरण के मनुष्यकृत भाग को, और यह बात हर्स्कोविट्स ने कही है, उन्होंने ये बात कही है। तो हर्स्कोविट्स ने मनुष्य पर्यावरण के मनुष्यकृत भाग को क्या कहा है ये बताना है। ए विज्ञान, बी सभ्यता, सी संस्कृत, डी प्रौद्योगिकी। तो ये पर्यावरण के मनुष्यकृत भाग को हर्स्कोविट्स ने संस्कृत कहा है। प्रश्न नंबर उन्नीस देखते हैं कि भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की अनुशंसा किसने की थी? ये ध्यान देना है। ए एल एम सिंघवी समिति, बी जी के बी राव समिति, सी बलवंत राय मेहता समिति, डी अशोक मेहता समिति। तो भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की अनुशंसा बलवंत राय मेहता समिति ने की थी। प्रश्न नंबर बीस है, निम्नलिखित में से आत्मदर्पण का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? ये बताना है। A Mead, B Freud, C Cooley, D Blumer. तो आत्मदर्पण का सिद्धांत कूले ने प्रस्तुत किया है। प्रश्न नंबर इक्कीस देखते हैं, निम्नांकित में पाश्चात्यीकरण की अवधारणा किसने दी है? वेस्टर्नाइजेशन की बात कर रहे हैं तो A Yogendra Singh, B T K Oommen, C M N Srinivas और डी मैके मैरियट।
तो आधुनिकीकरण, पश्चिमीकरण, संस्कृतिकरण, ये सारी अवधारणाएं दिया है एम एन श्रीनिवास ने। ठीक है, ये ऑप्शन सी सही है। प्रश्न नंबर 22 है, एक बंधक और बहुबंधक समूहों का परिचय समाजशास्त्रीय साहित्य में किसने कराया? एक बंधक और बहुबंधक, इस प्रकार के दो समूहों का विभाजन किया है। ऑप्शन इसका देखते हैं, A Emile Durkheim, B C H Cooley, C Robert Bierstedt और डी सोरोकिन। तो एक बंधक और बहुबंधक, ये यूनी बॉन्डेड एंड मल्टी बॉन्डेड की जो समूहों का विभाजन है ये सोरोकिन ने किया है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 23, हम समितियों के सदस्य होते हैं, संस्थाओं के नहीं, यह किसने कहा है? यह कथन हमें बताना है। ए गिलिन और गिलिन, बी आगबर्न और निमकाफ, सी मैकाइबर और पेज, डी किंग्सले डेविस। यह कथन जो हम समितियों के सदस्य होते हैं, संस्थाओं के नहीं, ये बात कहा है मैकाइबर एवं पेज ने। प्रश्न नंबर 24 है, काका कालेलकर कमीशन के अनुसार पिछड़े वर्गों का निर्धारण के मापदंड क्या थे? काका कालेलकर कमीशन की स्थापना हुई थी, बाद में मंडल कमीशन की स्थापना हुई। काका कालेलकर कमीशन ने पिछड़े वर्गों के निर्धारण की बात की थी और उन्होंने जो उसका आधार बताया था, मापदंड था, वो क्या था देखते हैं। प्रश्न ए इसका ऑप्शन है व्यक्ति, बी परिवार, सी जाति और डी व्यवसाय। तो काका कालेलकर ने जो इसमें पिछड़े वर्गों के निर्धारण का मापदंड दिया था वह था जाति। प्रश्न नंबर 25 है, निम्नलिखित में से किसने त्रिस्तरीय नियम प्रतिपादित किया है? ये लॉ ऑफ थ्री स्टेजेस की बात है कि यह नियम किसने प्रतिपादित किया है? A Auguste Comte, B Herbert Spencer, C Saint Simon, D इनमें से कोई नहीं। तो त्रिस्तरीय का नियम जो है वो अगस्त काम्ट ने प्रतिपादित किया था। ये प्रश्न नंबर यहाँ है 26, समाजशास्त्र का अतीत बहुत लंबा है किंतु इसका इतिहास संक्षिप्त है, ये कथन किसका है ये बताना है। ऑप्शन ए है Kingsley Davis, B Robert Bierstedt, C Emile Durkheim, D MacIver एवं पेज। तो यह उक्ति है रॉबर्ट बीरस्टीड के। प्रश्न नंबर 27 है, निम्नलिखित में से कौन सी समाजीकरण की एजेंसी नहीं है? हमें ए परिवार, बी स्कूल, सी समसमूह, डी मीडिया। तो जो कूले ने सोशलाइजेशन की बात की है उन्होंने उसके अंतर्गत परिवार, स्कूल और पीयर ग्रुप की रखा है, इसमें मीडिया शामिल नहीं है, इसलिए हमारा ऑप्शन जो है वो डी सही होगा।
नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 28 है, निम्नलिखित में कौन विज्ञानों के वर्गीकरण के लिए विख्यात है? यहाँ बताना है कि विज्ञानों का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ साइंसेज की बात किसने की थी? A Durkheim, B Weber, C Spencer, D Auguste Comte. तो विज्ञानों के वर्गीकरण की जो अवधारणा है वो अगस्त काम्ट ने दिया है। प्रश्न नंबर 29 है, नगरीकरण एक प्रक्रिया है और नगरवाद एक परिस्थिति है, यह बात किसने कही है? यह कथन बताना है हमें। A Bergel, B Anderson, C Ghurye, D Rao. कही है एंडरसन ने। नंबर 30, जाति का प्रजातीय सिद्धांत किसने दिया है? तो जाति का प्रजातीय सिद्धांत बताना है। A G S Ghurye, B D N Majumdar, C Herbert Risley और डी जे एच हट्टन। तो जाति का प्रजातीय सिद्धांत जो है वो ने दिया है अपनी पुस्तक the people of India में। प्रश्न नंबर 31 है, जब कोई निम्न हिंदू जात या कोई जनजात या कोई अन्य समूह किसी उच्च या प्रायः द्विज जात की दिशा में अपने रीति रिवाज, कर्मकांड, विचारधारा और जीवन पद्धति को बदल लेता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ए आधुनिकीकरण, बी सार्वभौमिकरण और सी पश्चिमीकरण, डी संस्कृतिकरण। फिर यह आपको पता है कि एम एन श्रीनिवास ने संस्कृतिकरण की अवधारणा दी थी और उस अवधारणा के अंतर्गत उन्होंने यह बात कही थी। और नंबर डी सही है, संस्कृतिकरण। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 32 है कि निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी औपचारिक सामाजिक नियंत्रण के अंतर्गत नहीं आती है? कानून, बी जेल, सी धर्म और डी राज्य। तो औपचारिक एजेंसी हमारी कौन सी है? कानून भी हमारी औपचारिक एजेंसी है, जेल भी है, राज्य भी है, लेकिन धर्म औपचारिक एजेंसी नहीं है, यह अनौपचारिक सामाजिक नियंत्रण के अंतर्गत आता है। इसलिए इस प्रश्न के ऑप्शन में सी सही होगा। प्रश्न नंबर 33 है कि निम्न वर्ण का पुरुष जब उच्च वर्ण की कन्या से विवाह करता है तो उसे क्या कहते हैं? देखिए यहाँ निम्न वर्ण का पुरुष जो है वो उच्च वर्ण की कन्या से विवाह कर रहा है, तो ऑप्शन इसका देखते हैं कि ए अनुलोम विवाह, बी प्रतिलोम विवाह, सी एक विवाह और डी बहुविवाह। प्रकार हैं, इसलिए ये ऑप्शन तो वैसे ही गलत होता है। आप देखते हैं कि अनुलोम विवाह में क्या होता है। अनुलोम विवाह में उच्च वर्ण का पुरुष निम्न वर्ण की स्त्री से, कन्या से विवाह करता है, जबकि प्रतिलोम विवाह में इसका उल्टा होता है कि निम्न वर्ण का पुरुष उच्च वर्ण की कन्या से विवाह करता है। तो इसके ऑप्शन में बी सही है। प्रश्न नंबर 34 देखते हैं कि निम्नलिखित में से किसने सामूहिक प्रतिनिधान की अवधारणा दी है। सामूहिक प्रतिनिधान की बात बतानी है। A Weber, B Durkheim, C Auguste Comte, D Spencer. तो इसके ऑप्शन में सामूहिक प्रतिनिधान की अवधारणा जो है वो दुर्खीम ने दी है।
प्रश्न नंबर 35 है कि भारत में प्रच्छन्न बेरोजगारी पाई जाती है। ए औद्योगिक क्षेत्र में, बी कृषि क्षेत्र में, सी व्यापारिक क्षेत्र में और डी सेवा क्षेत्र में। तो ये प्रच्छन्न बेरोजगारी जो है वो कृषि क्षेत्र में पाई जाती है। प्रश्न नंबर 36 है, निम्नलिखित में से किसने स्थानीयकरण एवं सार्वभौमिकरण की जुड़वा अवधारणाओं का विकास किया? ये अवधारणा दी गई थी स्थानीयकरण एवं सार्वभौमिकरण की। A S C Dube, B G S Ghurye, C Malcolm Marriott, D Andre Beteille. ये स्थानीयकरण और सार्वभौमिकरण की अवधारणा जो है वो मैकेम मैरियट ने दी है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, भारत में जजमानी व्यवस्था का सर्वप्रथम अध्ययन किसने किया? ये बात बताना है कि जजमानी व्यवस्था का अध्ययन सर्वप्रथम किसने किया? ये सर्वप्रथम किसने किया? ए है S C Dube, B M N Srinivas, C H M Johnson, D W H Weiser. तो भारत में जजमानी व्यवस्था जो है वो डब्ल्यू एच वाइजर ने सर्वप्रथम किया था। प्रश्न नंबर 38 है, धर्मनिरपेक्षीकरण का अर्थ है सभी धर्मों को सम्मान देना, किसी धर्म में विश्वास ना करना, प्रत्येक धर्म के प्रति नफरत, डी इनमें से कोई नहीं। तो धर्मनिरपेक्षीकरण का अर्थ है कि सभी धर्मों को सम्मान देना, ये ऑप्शन ए सही होगा। प्रश्न नंबर 39 देखते हैं कि अनुसूचित जनजातियों को किसने पिछड़े हिंदू शब्द से संबोधित किया है? A B S Guha, B G S Ghurye, C Kaka Kalelkar, D B R Ambedkar. अनुसूचित जनजातियों को पिछड़े हिंदू के रूप में पहचान जी एस घुरिये ने की थी, तो ऑप्शन बी इसका सही होगा। 40 है, निम्नलिखित में से कौन प्रघटना शास्त्र का प्रणेता है? प्रघटना शास्त्र फिनोमेनोलॉजी की बात है और इसका जो है प्रणेता कौन है? A Laurie Spurling, B Albert Herschel, C Peter Berger, D T Luckmann. तो प्रघटना शास्त्र की अवधारणा जो प्रतिपादित की थी वो अल्बर्ट हर्शल ने की थी। प्रश्न नंबर 41 से निम्नलिखित में से कौन सा श्वेत वसन अपराध है? ए उठाईगिरी, बी दूत क्रीड़ा, सी चोरी, डी घूसखोरी। तो श्वेत वसन अपराध उच्च व्यक्तियों द्वारा, उच्च पदों पर आसीन व्यक्तियों द्वारा किया जाने वाला अपराध है। बाकी जैसे उठाईगिरी, दूत क्रीड़ा, चोरी, ये सब निम्न वर्ग के स्तर पे ये सब अपराध ज्यादा पाए जाते हैं। घूसखोरी इसमें जो है वो श्वेत वसन अपराध के अंतर्गत आता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न।
प्रश्न नंबर बयालीस से किसने परिभाषित किया है कि सामाजिक परिवर्तन से केवल उन्हीं परिवर्तनों को समझा जाता है जो सामाजिक संगठन अर्थात समाज के ढांचे और प्रकार्यों में घटित होते हैं? Ginsberg, B Davis, C Gillin और गिलिन, डी मैकाइवर एवं पेज। तो ये तो ये जो परिभाषा है वो किंग्सले डेविस की है, ऑप्शन बी। प्रश्न नंबर तिरालीस है, एक वयस्क अपराधी और बाल अपराधी में भेद करने का मुख्य आधार क्या है? हमें वो आधार बताना है जिसके आधार पर वयस्क अपराधी और बाल अपराधी में भेद किया जाता है। ए गंभीर अपराध, बी दुराचरण, सी आयु, डी गिरफ्तारी परवाना। तो एक वयस्क अपराधी और बाल अपराधी में भेद होता है उसकी आयु के आधार पर। आयु के आधार पर यह विचारा जाता है कि यह अपराध करने वाला व्यक्ति वयस्क अपराधी है या बाल अपराधी। प्रश्न नंबर चौवालीस देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने समाज के सावयवी सिद्धांत का प्रतिपादन किया है? समाज का सावयवी सिद्धांत किसने दिया है? A Spencer, B Durkheim, C Weber, D Auguste Comte. तो समाज का सावयवी सिद्धांत दिया है स्पेंसर ने। 45 नंबर है क्वेश्चन, गोल गधेड़ो यह जो है वो किस जनजाति से संबंधित है? A Bhil, B Nair, C Toda, D Kharia. तो गोल गधेड़ो जो है वो भील जनजाति से संबंधित है। प्रश्न नंबर छियालीस है, जे एस मिल ने काम्ट के नवीन विज्ञान समाजशास्त्र के लिए क्या नाम प्रस्तावित किया था? काम्ट ने अपने शास्त्र का नाम समाजशास्त्र रखा था, जो उन्होंने नए विज्ञान की रचना की थी, लेकिन जे एस मिल ने इस नए विज्ञान का एक नया नाम दिया था, वो हमें बताना है। A social physics, B ecology, C ethology और डी सोशल फिलासफी। तो जे एस मिल ने जो समाजशास्त्र का नया नाम प्रस्तावित किया था वह इथोलॉजी कहा था। उन्होंने कहा कि यह इथोलॉजी इसका नाम रखना चाहिए। प्रश्न नंबर 47 है, कृषक समाज आधा समाज है। यह बात कही है, कृषक समाज आधा समाज है। George Foster, Robert Redfield, M N Srinivas, Oscar Lewis. ठीक है, तो ये जो बात है कृषक समाज आधा समाज है, यह कथन है जॉर्ज फास्टर का। प्रश्न नंबर 48 के, जब हम परिवार को व्यक्तियों के गठित समूह के रूप में देखते हैं तब इसे कहा जाता है। ए समिति, बी संस्था, सी समुदाय, डी वाई समूह। तो जब परिवार को हम एक गठित समूह व्यक्तियों के रूप में होते हैं तब हमें वो दिखता है कि यह जो है वो एक समिति है, क्योंकि समिति में सदस्यता पाई जाती है लेकिन संस्था में नहीं। इस प्रकार से इसमें ऑप्शन जो है वो ए सही है, समिति। प्रश्न नंबर उनचास है कि भारत में सरकारी सेवा में अन्य पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण का प्रतिशत कितना है? ओबीसी के लिए कितने प्रतिशत का आरक्षण दिया जाता है ये बताना है। ए इक्कीस, बी सत्ताईस, सी बाईस, डी अट्ठाईस। तो ओबीसी को भारतीय सरकारी सेवा में सत्ताईस प्रतिशत का आरक्षण दिया जाता है। प्रश्न नंबर पचास है, निम्नलिखित समाजशास्त्रियों में से किसने संरचनाकरण की अवधारणा दी है? स्ट्रक्चरेशन की अवधारणा बताना है कि किसने दी है। A Giddens, B Levi Strauss, C Parsons, D Saussure. तो संरचनाकरण की अवधारणा जो है वो एंथोनी गिडेंस ने दी है। प्रश्न नंबर इक्यावन है, समाजशास्त्र की पद्धति शास्त्र में आदर्श प्रारूप आइडियल टाइप्स की बात किसने की, इसका अवधारणा को किसने दिया है ये बताना है। A Auguste Comte, B Durkheim, C Weber, D Spencer. तो आदर्श प्रारूप की अवधारणा जो है वो मैक्स वेबर द्वारा दी गई है। प्रश्न नंबर बावन है कि किसने कहा कि मद्यपान अनियंत्रित पीना है? यह कथन किसका है? A W C Reckless, B W Roger, C E H Johnson, D E S Bogardus. तो यह कथन है डब्ल्यू सी रेकलेस का। प्रश्न नंबर 53 है, परंपरागत हिंदू समाज में विवाह के उद्देश्यों का सही क्रम क्या है? यह सही क्रम हमें बताना है। ए प्रजारति एवं धर्म, बी प्रजा धर्म एवं रति, सी धर्म प्रजा एवं रति, डी धर्म रति एवं प्रजा। विवाह को धर्म माना गया है और प्रजा मतलब संतानोत्पत्ति का उद्देश्य और रति मतलब आनंद का उद्देश्य। तो यह इसका क्रम है कि धर्म, विवाह को धर्म, प्रजा एवं रति की पूर्ति करने वाला माना गया है। प्रश्न नंबर चौवन है, व्यवसाय और केवल व्यवसाय ही जात प्रथा की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी कारक है, यह कथन किसका है? ऑप्शन देखते हैं, A Nesfield, B G S Ghurye, C M N Srinivas और डी जी एच हट्टन। तो यह कथन जो है वो आर्य नेसफील्ड का है। प्रश्न नंबर पचपन, प्रभुत्व जाति की अवधारणा किसने दी? डोमिनेंट कास्ट की यह अवधारणा है। ए के एम कपाड़िया ने, बी एम एन श्रीनिवास ने, सी जी एस घुरिये ने, डी ए आर देसाई ने। तो प्रभुत्व जात की अवधारणा जो है वो एम एन श्रीनिवास ने दी थी रामपुरा गांव के अध्ययन में। ठीक है, वहां डोमिनेंट कास्ट के रूप में उन्हें ओकालिंगा नाम के जो लोग थे उन लोगों को डोमिनेंट कास्ट के रूप में पहचान की थी। प्रश्न नंबर 56 है, अभौतिक संस्कृत की अवधारणा किसने दी? अभौतिक संस्कृत A Sorokin, B Max Weber, C Pareto, D Ogburn. तो इसमें जो आगबर्न है, इन्होंने संस्कृत को दो भागों में बांटा था, भौतिक और अभौतिक संस्कृत। तो इस प्रकार इस अवधारणा से आगबर्न का संबंध है, यह अवधारणा आगबर्न द्वारा दी गई है। प्रश्न नंबर 57 है, भारत में प्रथम नियमित जनगणना किस वर्ष प्रारंभ हुई? ये बताना है कि प्रथम नियमित जनगणना। ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन ए 1911, ये वन वन है, ठीक है, ये 1911 है, और 1931, 1881, 1880। तो भारत में जो नियमित जनगणना प्रारंभ हुई है वह 1881 से प्रारंभ हुई है। तो ऑप्शन सी इसका सही है। प्रश्न नंबर अट्ठावन है, श्रीनिवास ने संस्कृतिकरण की अवधारणा का प्रयोग निम्नलिखित में से किस पुस्तक में किया है? अभी हम लोगों ने इसके पहले के प्रश्न में देखा था कि संस्कृतिकरण की अवधारणा श्रीनिवास ने प्रस्तुत की है, और अब यहाँ इस प्रश्न में ये पूछा जा रहा है कि किस पुस्तक में उन्होंने यह अवधारणा दी है। देखते हैं option, India's village, B religion and society among the Coorgs of South India, C social change in modern India, D the cohesive role of Sanskritization. तो जो श्रीनिवास ने संस्कृतिकरण की अवधारणा दी थी वह उन्होंने अपनी पुस्तक religion and society among the Coorgs of South India में दी थी। प्रश्न नंबर 59 है कि वास्तविक तथा सामान्य सामाजिक संरचना के मध्य अंतर किसने स्थापित किया? सामाजिक संरचना का अभिभेद बताया था अंतर कि वास्तविक सामाजिक संरचना और सामान्य सामाजिक संरचना क्या है। A Nadel, B Durkheim, C Merton और डी रेडक्लिफ ब्राउन। वास्तविक तथा सामान्य सामाजिक संरचना के मध्य अंतर रेडक्लिफ ब्राउन ने स्थापित किया था, ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न नंबर 60 है, sociology दो शब्दों सोशियस एवं लोगोस के मेल से बना है। लोगोस किस भाषा का शब्द है? हमें पता है कि sociology शब्द की रचना सोशियस एवं लोगोस से हुआ है। तो उसमें से ऑप्शन देख लेते हैं पहले, A Latin, B German, C यूनानी और डी फ्रांसीसी। लैटिन और ग्रीक शब्दों से बना हुआ है, एल जी, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा जो है वो ये इसमें ऑप्शन लैटिन दिया गया है, तो लैटिन ही सही होगा।